Hello friends, आपका स्वागत है फुल education Support में। ये पूरा जो एक प्लेलिस्ट हम लोग बना रहे हैं, जो है मुंबई यूनिवर्सिटी का एग्ज़ाम आ रहा है bmm स्ट्रीम का, तो उसमें जो subject है media psychology, मैनेजमेंट, मार्केटिंग, हम लोग सब कवर कर, कवर करने वाले ये सात दिनों के अंदर। तो आपको ये प्लेलिस्ट मिल जाएगी, इसमें bmm यूनिवर्सिटी करके सब प्लेलिस्ट रहेगा। तो हम लोग अपना फर्स्ट चैप्टर स्टार्ट करते हैं। तो पहला हम लोग का जो subject है media psychology, तो हम लोग media psychology में सबसे पहला हमारा जो चैप्टर है introduction to psychology, और ये पार्ट में वीडियो बनेगा, हर पार्ट मतलब बहुत सारे पार्ट होंगे, तो आप प्लीज देखिए, और ज़्यादा हार्ड नहीं है, रिविजन टाइप का है। तो सबसे पहले हम लोग introduction of psychology. The word psychology is derived from the Greek word psycho which means soul and logos which means a study, hence psychology could be defined as a study study of soul. तो ये जो डेफिनेशन है ये आप लिख के रख लीजिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत ईजी है, ये कोई हार्ड वर्ड में नहीं, बहुत ईजी वर्ड में, और डेफिनेशन एज it is ही लिखना पड़ता है। और जो आज के मीनिंग में है, जैसे क्वेश्चन आ गया what is a meaning of psychology in today world, तो आप ये लिख सकते हो psychology is a define as the science of behaviour and mental process. The three important word here are science, behaviour and mental process. मतलब आप ये तीन बिहेवियर है जो टुडे मतलब आज के जमाने में यूज किया जाता है। तो हम लोग साइकोलॉजी को किस तरीके से डिराइव कर सकते हैं, जैसे कि आया साइकोलॉजी को डिराइव करो तो science, the word science is referred to the body of systemised knowledge. Means जो जो वर्ड इसमें साइकोलॉजी में जो ये साइंस वर्ड यूज किया गया है, तो इसमें बोला गया है the word science refer to the body of systematized knowledge. मतलब जो परफेक्ट नॉलेज रहता है साइकोलॉजी का, प्रोसेस का, बॉडी का, ये हम लोग पूरा स्टार्टिंग से कर रहे हैं तो आप समझ जाइएगा, इजी है बहुत। बिहेवियर, हम लोग बिहेवियर के ऊपर डिपेंड रहते हैं। एग्जाम जैसे साइकोलॉजी जो रहता है वो बिहेवियर, किसी के एक्शन और बिहेवियर के ऊपर डिपेंड रहता है, तो इसमें भी लिखा गया है behaviour means any overt movement और action that a person perform which can be observe. अभी उसके बाद है मेंटल प्रोसेस। हम लोग का जो मेंटल प्रोसेस रहता है मीन्स क्या वो process to process that we can not directly observe. जो मेंटल प्रोसेस रहता है, मेंटली थिंकिंग रहती है, हम लोग डायरेक्टली ऑब्जर्व नहीं कर सकते, हम लोग को सोचना पड़ता है। तो ये था डेफिनेशन ऑफ साइकोलॉजी। हम लोग बड़े वीडियो नहीं बनाएंगे, दो चार मिनट के वीडियो बनाएंगे क्योंकि रिवीजन के लिए रहेगा। तो आप प्लीज इस वीडियो को देखो और साइकोलॉजी के ऊपर और वीडियोस आने वाले, तो प्लीज चैनल को और खास करके लाइक जरूर कर दे ताकि ये दूसरों को सजेस्ट कर। Thank you.